कुछ दिनों पहले ही सोन ने स्टेशन पे एक चाई की दुकान खोली है और आज सोन के सारे दोस्ट सोन की दुकान पे चाई पीने के लिए आए हैं तब ही आलोग गुली बुली से कहता है कि गुली बुली मुझे लगता है कि हम लोग यहां फाल्तु में आये हैं सोन हम लोगों को चाई पिलाने वाला नहीं है चलो हम लोग यहां से चलते हैं आलोग की बाद सुनते ही गुली कहता है हाँ आलोग तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो चलो हम लोग किसी दूसरे दुखान में जाकर चाय पीते हैं गुली की बाद सुनने के बाद सौन इन लोगों से कहता है अरे रुको तुम लोग कहा जा रहे हो मैं अभी तुम लोगों को चाय बना कर देता हूँ इतना कहने के बाद सोन चाय बनाने के लिए आगे बढ़ता है सोन चाय बनाने वाला ही होता है कि तबी सोन को एक ख्रेन के हौर्न की आवाज आती है हौर्न की आवाज सुनने के बाद सोन काफ़ी यदा घबरा जाता है और अपनी घड़ी में टाइम देखने लगता है और ये के राद के तो 12 बच चुके हैं ये देखकर सौन भागता हुँ अपनी दुकान से बाहर चला जाता है दुकान से बाहर आने के बाद सौन अपने दुकान का सटर बंद कर देता है और सोन इन लोगों से कहता है कि हम लोगों को अपने अपने घर चले जाना चाहिए क्योंकि यहां रुखना खतरों से खाली नहीं है सोन की बात सुनने के बाद बुली सोन से कहता है कि सोन अगर तुमें हम लोगों को चाय नहीं फिलानी थी तो तुम हम लोगों को पहले ही बता देते हम लोग यहां से चले जाते इधनी नोटंकी करने की क्या जरूरत है सोन कुछ कहने ही वाला होता है कि तभी इन लोगों को किसी की आवाज आती है और ये कहा यहाँ पे तो एक आदमी है और ये आदमी इन लोगों से कहता है कि तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो तुम लोगों को पता नहीं है कि सापिर ट्रेन के आने का टाइम हो गया जल्दी से अपने अपने घर चले जाओ नहीं तो तुम लोगों की जान खतरे में पर सकती है मैं तो अपने घर जा रहा हूँ तुम लोग भी अपने अपने घर चले जाओ इतना कहने के बाद ये आदमी दोडते हुए यहां से चला जाता है तबी बुली कहता है मुझे लगता है कि वो आदमी पागल है तुम लोग उसकी बातों पर ध्यान मत दो बुली की बात सुनते ही सोन बुली से कहता है अरे बुली वो आदमी पागल नहीं है वो आदमी सच बोल रहा है थोड़ी देर बाद यहाँ एक ट्रेन आएगी जो की सापित है जो भी उस ट्रेन में जाता है वो कभी वापस नहीं आता है क्योंकि उस ट्रेन में बहुत सारे भ पागल नहीं हुआ हूँ और नहीं मैं जूट बोल रहा हूँ अगर तुम लोगों को मुझे पर विश्वास नहीं है तो तुम लोग उस ट्रेन में जाकर देख सकते हो। पता है कि तुम डर पोक हो तुम उस ट्रेन में जाने से डर रहे हो अगर तुम में डर लगता है तो तुम हम लोगों के साथ मत जाओ। को ऐसा लग रहा है कि सोन इन लोगों के साथ मजा कर रहा है पर इन लोगों को पता नहीं है कि सोन इन लोगों को सच बोल रहा है। तब ही रोड इन लोगों से कहता है कि चलो हम लोग ट्रेन के अंदर चलते हैं इतना कहने के बाद ये सारे लोग उस ट्रेन के अंदर चले जाते हैं। बैट जाते हैं। तब ही बुली सोन से कहता है कि सोन तुम तो कह रहे थे कि इस ट्रेन में बहुत सारे भूत हैं लेकिन यहां तो एक भी भूत नहीं दिखाई दे रहा है। ये लोग बात करी रहे होते हैं कि तभी सापी ट्रेन स्टार्ट हो जाती है और यहाँ से जाने लगती है कुछ दर बात इन लोग की ट्रेन एक बिरिज के पांस आते ही इन लोग की ट्रेन धीमी हो जाती है और यह क्या यह सारे लोग तो नीचे नदी को देखने में लगे हुए है और फिर इस बिरिज के खत्म होते ही वापस से इन लोग की ट्रेन स्पीड हो जाती है और फिर बहुत दर बाद इन लोग की ट्रेन एक खत्रनाक से जंगल में आ जाती है अर ये क्या ये जंगल तो दिखने में बहुत ही जादा सुंचान है अर ये क्या ये सारे लोग तो सोये हुए हैं ये लोग सो रहे हैं पर इन लोगों को पता नहीं है कि ये लोग कितनी बड़ी मुसीवत में फसने वाले हैं सारे लोग सोही रहे होते हैं कि तभी अचानक से सोन उट जाता है और सोन अपने सामने देखकर बहुत ज़्यादा डर जाता है पता नहीं सोन ने ऐसा क्या देख लिया सोन ने देखा कि आगे वाली सीट पे तो कोई बैठा हुआ है और फिर सोन उस आदमी को देखने के लिए धीरे धीरे उस आदमी की तरब जाने लगता है अरी क्या वो भूत तो गायब होकर सोन के पीछे आ गया पर सोन को पता नहीं है कि वो भूत सोन के पीछे है और फिर सोन जैसे ही पीछे पलटता है तो सोन उस भूत को देखकर बहुत जादा डर जाता है अर ये क्या इधर तो ये सारी लोग सो रहे हैं सोन उस भूत को देखी रहा होता है कि तभी अचानक से सोन बेहोस हो जाता है और सोन नीचे गिर जाता है सारे लोग सोही रहे होते हैं कि तभी अचारक से गुली उठ जाता है और गुली अपने सामने देखकर काफी अधा डर जाता है गुली देखता है कि सोन तो नीचे गिरा हुआ है, ये सब देखकर गुली सारे लोगों से कहता है जल्दी उठो तुम लोग, देखो सोन को क्या हो गया और फिर थोड़ी देर में ये सारे लोग सोन को उठाकर सिर्वे बैठा देते हैं पर इन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि सोन नीचे कैसे गिर गया तभी गुली सोन से कहता है सोन तुमें क्या हो गया जल्दी उठो गुली के इतना कहते ही सोन उड़ जाता है और सोन इधर उधर देखने लगता है तभी गुली तोरी दर पहले मैं सो रहा था तभी अजानक से मैं उड़ गया और मैंने देखा कि सामने वाली सीट पे कोई बैठा हुआ था और मैं उसे देखने के लिए उसकी तरफ जाने लगा तब ही अचानक से वो आदमी गायब हो गया और फिर मेरे पीछे आ गया और जैसे ही मैंने उसे देखा तो मैं बहुत जादा डर गया और मैं बेहोस हो गया गुली मुझे लगता है कि वो कोई आदमी नहीं था वो भूत था अरे सोन ये तुम कैसी बाते कर रहे हो भूत भूत कुछ नहीं होता है मुझे लगता है कि तुमने कोई सपना देखा है तभी आलोग कहता है नहीं गुली अगर सोन कोई सपना देखता तो सोन वहां कैसे बहुस पड़ा होता हाँ गुली मैंने सपना नहीं देखा है मैंने सच में भूत को देखा है सोन इतना कही रहा होता है कि तभी अचानक से ट्रेन रुख जाती है इन लोगों को सौझ में नहीं आ रहा है कि ये ट्रेन यहां क्यों रुख गई काफी देर इंतजार करने के बाद भी ये ट्रेन स्टार्ट नहीं होती है तब ही रोड कहता है यारे ये ट्रेन स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है चलो हम लोग जा कर देखते है सोन कहता है तुम लोगों को जाना है तो जाओ लेकिन मैं तुम लोगों के साथ नहीं जाओंगा क्योंकि मुझे बहुत डर लग रहा है तब ही बुली इन लोगों से कहता है तुम लोग जाओ मैं सोन के साथ यहीं रुखता हूँ और फिर ये सारे लोग एक एक करके ट्रेन से नीचे उतरने लगते हैं ट्रेन से बाहर आने के बाद ये सारे लोग ट्रेन के आगे की तरफ जाने लगते हैं ये सारे लोग आगे की तरब जाही रहे होते हैं कि तभी अचानक से ट्रेन स्टार्ट हो जाती है और ट्रेन आगे बढ़ने लग जाती है ट्रेन को चलता देख ये लोग भी ट्रेन के पीछे पीछे दोड़ने लग जाते है और इधर बुली सोन से कहता है यारे सोन ट्रेन तो स्टार्ट हो गई और वो सारे लोग तो उसी जगा पर छुट गए अब हम लोग क्या करेंगे हाँ बुली हम लोग ट्रेन को कैसे रोकेंगे ये ट्रेन को रोकने वाला चैन तो इस ट्रेन में है ही नहीं अब हम लोग क्या करेंगे जल्दी कुछ सोचो ये लोग बात करी रहे होते हैं कि तभी अचानक से बारिस होने लग जाती है कुछ देर बाद इन लोगों की ट्रेन एक पुराने स्टेशन पे आकर रुखती है ये स्टेशन तो सुंचान और बहुत ज़्यादा पुराना है यहाँ तो कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है ट्रेन के अंदर बुली और सोन ये सोचने में लगे हुए हैं कि ये लोग इस जगा पे उतरेंगे या फिर नहीं ये लोग ये सब सोची रहे होते हैं कि तभी अचानक से ट्रेन स्टार्ट हो जाती है और आगे की तरफ जाने लगती है और ये लोग ट्रेन से नीचे रही उतर पाते हैं और फिर काफी देर बाद ये सारे लोग दोड़ते दोड़ते इस जगा पर आ जाते हैं पर ये लोग आप और नहीं दोड़ पाएंगे क्योंकि ये लोग काफे यादा ठक चुके हैं इसलिए यह सारे लोग दोड़ते हुए एक जोपरी के नीचे जाकर छिप जाते हैं तबी गुली इन लोगों से कहता है हम लोग कब तक इस बारिश में इसी तरह दोड़ते रहेंगे हम लोगों को यहां रुप कर किसी दूसरे ट्रेन के आने का इंतिजार करना चाहिए और इधर सौन और बुली ट्रेन को रोखने के लिए इधर उधर देखने में लगे हुए हैं अरे बुली वो देखो तुम्हारे पीछे कोई है अरे सौन वहां तो कोई भी नहीं है क्यों जूट बोल रहे हो बुली इतना कही रहा होता है कि तभी अरे क्या बुली को तो किसी ने खिच लिया पता नहीं बुली को किस ने खिचा ये सब देखकर सौन बहुत जादा डर जाता है और नीचे गिर जाता है कुछ दर बाद सौन सोचता है कि उसे बुल्ली के पास जाकर देखना चाहिए कहीं बुल्ली को चोड़ तो नहीं लगी है ये सब सोचने के बाद सौन बुल्ली के पास जाने के लिए उठकर खड़ा होता है लेकिन सौन को डर भी लग रहा है फिर भी सौन बुल्ली के पास जा रहा है सौन बुल्ली के काफी यादा करीब पहुंच चुका है लेकिन सौन को अभी भी डर लग रहा है जैसे ही सौन बुल्ली के पास पहुँचता है तो सौन को पीछे से कुछ आवाज सुनाई देती है और सौन पीछे पलड़ कर देखने लगता है अर ये क्या सौन तो काफ़ जादा डर चुका है पता नहीं सौन ने किसे देख लिया और ये क्या सोन की तरब तो कोई आ रहा है और ये क्या उस सुड़ेल ने तो सोन पे हमला कर दिया उस सुड़ेल के हमले से सोन नीचे गिर कर बेहोस हो जाता है और इधर ये लोग किसी ट्रेन के आने का इंतजार कर रहे हैं ये लोग इंचजार करी रहे होते हैं कि तभी इन लोगों को एक ट्रेन के होर्न की आवाज सुनाई देती है और ये क्या यहां तो एक ट्रेन आ चुकी है इस ट्रेन को देखने के बाद ये लोग कापे ज़्यादा खुश हो जाते हैं तभी आ लोग कहता है चलो सारे लोग इस ट्रेन में चड़ जा इतना कहते ही ये लोग दोड़ते हुए ट्रेन में चड़ने लगते हैं जैसे ही ये लोग ट्रेन में चड़ते हैं तो बारे सुख जाती है ये सारे लोग ट्रेन में चड़ जाते हैं और ये ट्रेन इस्टार्ट हो जाती है और आगे बढ़ने लगती है पता नहीं ये लोग बुल्ली और सोन को कैसे ढूनेंगे क्योंकि इन लोगों को पता नहीं है कि बुल्ली और सोन अभी किस जगा पर है और इधर बुली और सोन बेहोस पड़े हुए थे तबी अचानक से बुली को होस आ जाता है और बुली उठकर खड़ा हो जाता है जैसे ही बुली उठकर खड़ा होता है तो बुली इधर उधर देखने लगता है बुली इधर उधर देखी रहा होता है कि तब ही बुली देखता है कि सोन तो बेहोस पड़ा हुआ है और फिर बुली सोन से कहता है सोन जल्दी उठो बुल्ली के इतना कहते ही सोन उठने लग जाता है सोन उठकर खड़ा होता है और इधर उदर देखने लगता है तबी सोन बुल्ली से कहता है कि देखा बुल्ली मैंने कहा था ना कि इस ट्रेन में बहुत सारे भूत हैं तुम लोगोंने मेरी बात नहीं मानी थी अगर तुम लोग मेरी बात मान लेते तो हम लोग इतनी बड़ी मुसीवत में नहीं फसते तबी बुली सोन से कहता है कि अरी सोन छोड़ो जो हो गया सो हो गया आप इस ट्रेन से उतरने की सोचो मुझे लगता है कि जैसे ही अगला स्टेशन आएगा तो हम लोग दोनों वहाँ उतर जाएंगे और इधर ये लोग उजगा से काफी आदत दूरा चुके हैं लेकिन ये लोग ये सोचने में लगे हुए हैं कि बुली और सोन इन लोगों को कहां मिलेंगे अरी ये क्या ये सापी ट्रेन तो एक स्टेशन के पास पहुँच चुकी है तभी बुली सोन से कहता है कि अरी सोन वो देखो वहाँ पे तो एक स्टेशन है जैसे ही स्टेशन के पास ट्रेन रुकेगी तो हम लोग वहाँ उतर जाएंगे और फिर चापी ट्रें इस्टेशन के पाथ आकर रुप जाती है बुली और सोन ट्रें से उतरने के लिए तयार हो जाते हैं तभी इन लोगों के पीछे वही भूथ आ जाता है जिसे देखकर ये लोग काफी आधा डऱ जाते हैं और ट्रेन से स्टेशन पे कूच जाते हैं और फिर सापी ट्रेन स्टार्ट हो जाती है और यहां से आगे चली जाती है बुली और सोन काफी जादा खुश हो जाते हैं क्योंकि ये लोग सोच रहे हैं कि इन लोगों की जान बच चुकी है तबी सोन बुली से कहता है कि यारे बुली तुम डरो माध हम लोगों की जान बच गई है तबी बुली गुस्टे से कहता है सोन मैं कहां डर रहा था डर तो तुम गए थे सौन कहता है यारे बुली वो सब छोड़ो चलो बेंच पर बैट कर उन लोगों के आने का इंतिजार करते है और फिर सौन और बुली बेंच पर बैट कर बाकी लोगों के आने का इंतिजार करने लगते है बुली और सोन बाकी लोगों के आने का इंतिदार करी रहे होते हैं कि तभी इस जगा की लाइट बंच जालू होने लगती है अरे बुली ये सब क्या हो रहा है और ये लाइट क्यों चली गई बुली और सोन को कुछ आवाज सुनाई देती है और ये लोग बेंच से नीचे उतर जाते हैं ये लोग देखते हैं कि आगे तो एक डश्ट बीन गिरा हुआ है और फिर वो डश्ट बीन इन लोगों की तरफ अपने आप आने लगती है इन लोगों के पास आते ही वो डश्ट बीन खड़ी हो जाती है जैसे ही बुली और सोन ये सब देखते हैं तो वहाँ से भागने लगते हैं बुली और सोन भागी रहे होते हैं कि तब ही इन लोगों को सामने से ट्रेन आती हुई दिखाई देती है अरी ये तो वही ट्रेन है जिसमें बाकी लोग आ रहे हैं और फिर ये ट्रेन स्टेशन के पांस आकर रुपती है और ये सारे लोग बुल्ली और सोन को देखकर काफे जादा कुश हो जाते हैं और फिर सारे लोग ट्रेन से बाहर आ जाते हैं और ये ट्रेन स्टार्ट होकर यहां से आगे चली जाती है तबी बुली इन लोगों से कहता है कि अच्छा हुआ तुम लोग यहां आ गए मैं और सोन तो भूत को देखकर काफे यादा डर गए थे और हम लोग तो यहां से भागने वाले थे लेकिन तुम लोग आ गए और हाँ ये स्टेशन भी बहुत जादा ख़तरनाक है चलो यहां से घर चलते है तबी स्काइलर कहता है हाँ बुली चलो घर चलते हैं हम लोग कभी और बाबा को लेकर आएंगे और भूत को खत्म कर देंगे इतना कहने के बाद ये सारे लोग घर जाने लगते हैं और ये शोरी यही पर खत्म हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लागा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को ओन लोटिपिक इसन पर आउन करना ना भूलें